ये जो यंग जनरेशन में आजकल जो हार्ट अटैक्स आ रहे हैं, इसके पीछे क्या रीजन हो सकता है और क्या आज का जो ज़माना है, मॉडर्न ज़माना, वो किसी तरीके से बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूट कर रहा है, एम्पलीफाई कर रहा है कि ये केसेस अभी भर भर के आ रहे हैं? इस पे आपका क्या विचार है?
देखिए, ऐसा है, हार्ट की बीमारी को हम लोग बोलते हैं रीजंस उसके मल्टीपल होते हैं, एक रीज़न नहीं है। अगर मैं गिनूँ तो चौदह रीजंस हैं। cholesterol खून में ज़्यादा होना, खाने में ज़्यादा खाना, triglyceride, blood pressure, blood sugar, मोटापा, स्मोकिंग, खाने में ज़्यादा तेल खाना या नॉनवेज ज़्यादा खाना, फ्रूट्स कम खाना, दूध ज़्यादा पीना या दूध का मक्खन ज़्यादा खाना, या स्ट्रेस, या उनका वॉकिंग ना होना, टेंशन लेना, योगा ना करना।
हम्म। हाँ।
तो मैं ये लोगों को बोलता हूँ ये चौदह कारण है, उनमें से दो चार मोटे मोटे हो तो ब्लॉकेज की स्पीड बढ़ जाएगी।
हाँ। राइट।
अगर आगे के ज़माने में मैं देखता हूँ कि साठ साल में कोई को हार्ट की बीमारी हुई है तो बीस साल से शुरू हुआ, साठ साल में हुआ तो चालीस साल लग गए ब्लॉकेज को, तो चालीस साल में अगर अस्सी ब्लॉकेज है तो दो परसेंट पर ईयर है।
हाँ।
अब आज के जो यंगस्टर्स है वो स्ट्रेस में भी है, खाना भी गलत खा रहा है, स्मोक भी कर रहा है, exercise की टाइम नहीं है, ओवरवेट हो गया, तो उसके पास बहुत ज़्यादा रीजंस होने की वजह से ब्लॉकेज की स्पीड बढ़ गई।
सब ऐड अप हो रहा है। हम्म।
अगर कोई आदमी बोलता है सर दो परसेंट वो करते थे, मैं चार परसेंट की स्पीड करूँगा, तो चार परसेंट करेगा तो चालीस साल में, बीस साल में वो अस्सी ब्लॉक पहुँच जाएगा।
हाँ। राइट।
तो वो चालीस साल की एज में हार्ट का बीमार हो जाता है।
हाँ।
आजकल और एक आ गया, वो बोलता है सर मैं छः परसेंट करूँगा तो तीस साल में हार्ट का पेशेंट बन जाएगा।
हाँ।
तो ब्लॉकेज की स्पीड किस स्पीड से आप चला रहे हो उसके हिसाब से होती है।
हम्म।
अब जो so far as heart attack is concern, blockage बढ़ता जाए, पचास परसेंट ब्लॉकेज के बाद ये heart attack होने की संभावना बढ़ जाता है।
hmm.
heart attack होता क्या है वो एक बार समझते हैं कि ब्लॉकेज बढ़ रहा है, ब्लॉकेज के ऊपर एक मेम्ब्रेन होता है, वो स्ट्रेच होता रहता है।
ओके।
पचास परसेंट के बाद वो मेम्ब्रेन फटने के चांस होते हैं।
हम्म।
अगर ब्लॉकेज में पचास परसेंट तो ब्लॉक है, पचास में ब्लड जा रहा है, लिक्विड ब्लड, मेम्ब्रेन फटने के साथ साथ कुछ केमिकल निकलती है, क्लॉटिंग केमिकल, वो वो ब्लड में मिक्स होते ही ब्लड क्लॉट कर जाती है, तो वो पचास का सीधा हंड्रेड बनता है।
क्लॉट।
और हंड्रेड जैसे ही बनी वो एरिया हार्ट का ब्लड सप्लाई बंद हो गया, वो हार्ट अटैक हो गई।
हम्म। बंद हो गया। राइट।
तो आजकल पचास साठ में भी पर्दे फटने लग गए हैं। तो ये जो पर्दा फटता है ये ब्लॉकेज की स्पीड से बढ़ने से जल्दी पर्दा फटता है।
हाँ।
जैसे रबर बैंड को आप धीरे धीरे खींचेंगे तो बहुत देर तक खींचेगा और जल्दी खींचने जाएगा तो टूट जाएगा। तो अगर आप स्पीडीली ब्लॉकेज बढ़ा रहे हो तो बहुत जल्दी फट जाते हो पर्दा।
राइट राइट right.
तो इसलिए यंगस्टर्स को आजकल heart attack बहुत जल्दी हो रहा है because the speed of blockage is very high.
Okay.
वो पचास साठ में ही फट जाता है, सत्तर अस्सी जाने की जरूरत ही नहीं है।
Right right.
सत्तर अस्सी जो पहुंच गया उसका पचास साठ में फटा नहीं है, इसका मतलब पर्दा स्ट्रांग था और पर्दा फटा नहीं।
हाँ। हाँ हाँ।
पर्दा फटते ही अगर अस्सी के बाद पर्दा फटा तो हंड्रेड होगा, नब्बे के बाद पर्दा फटा तो हंड्रेड होगा, क्लॉट छोटा बड़ा हो जाएगा, बट जिसका पचास में heart attack हो गया वो तो यंग ही है, वो तो अभी ब्लॉकेज बढ़ाया ही नहीं है, और पचास ही में ही उसके पर्दे फट गए।
Right. बिल्कुल।
तो बेसिक बात है कि at every age you should prevent heart attack. मतलब आपका खान पीन रहन सहन में चेंज चाहिए, cholesterol की सप्लाई बंद करो, अगर आपकी बॉडी में बन रही है तो उसकी दवाइयाँ लो, कैसे भी हो cholesterol ट्राइग्लिसराइड ये दो मेजर फैक्टर है जो ब्लॉकेज बनाते हैं, उनको रोकें।
हम्म।